हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों अब हम एनालिसिस करने वाले हैं nifty 50 के बारे में और यहाँ पे आपको 15 मिनट का टाइम फ्रेम दिखाई दे रहा है। बैंक nifty के एनालिसिस की वीडियो चैनल पर अपलोड कर दी गई, आप जाके देख सकते हैं। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ डिस्कशन होगा nifty 50 के बारे में। आइए सिचुएशन को समझते हैं, किस तरीके से हम प्लानिंग कर सकते हैं, क्या सिचुएशन हमारे लिए क्रिएट हो सकती है, मंडे को हम किस तरीके से प्रॉफिट बना सकते हैं, इन सारी चीजों का आज हम यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं। ध्यान से देखो, आपको यहाँ पे दो रेड लाइन दिखाई दे रही होगी। ऊपर वाली लाइन की बात करेंगे 17,144 की है, जो कि 17 का डे हाई है और हमारे लिए Previous Day High की तरह ये एक्ट करने वाला है। नीचे की तरफ आप देखेंगे 17,062 है। यहाँ पे अब सिचुएशन समझो। पहला हम डिस्कशन करते हैं फ्लैट ओपन होके अगर पॉजिटिव मोमेंटम आया, इस सिनेरियो को समझेंगे। लेकिन उससे पहले एक चीज पे फोकस करो जहां मैं आपका ध्यान ले जाना चाहता हूं। 14 को देखो, इवन अगर आप देखना चाहे तो आप 13 को भी देख सकते हैं। 13 में जब ये गिरावट आई, मार्केट ने सपोर्ट लिया और इस जोन पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया। 14 पे आ जाओ, 14 को भी सेम ही जोन पे दो बार रेजिस्टेंस देखने को मिला। 15 को आ जाओ, 15 को भी सेम ही जोन पे मार्केट ने गैप अप ओपनिंग दी और इसी जोन से मार्केट ने रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया और वहीं से आपको गिरावट दिखा दी। यानी कि सेम ही जोन पे हमने 3 दिनों तक रिजेक्शन देखा। भाई 13 को भी देखा, 14 को भी देखा और 15 को भी देखा। तो इसलिए हमारे लिए जरूरी ये हो जाता है कि अगर मार्केट 17 के डे हाई का ब्रेकआउट देता है, यानी कि Previous Day High का ब्रेकआउट देता है, तो आपके लिए पहला टारगेट यही बने 17,200। फिर हम देखेंगे कि यहां पे क्या प्राइस एक्शन क्रिएट हो रहा है। अगर रिजेक्शन कैंडल दिखाई दे रही है तो हम सेलिंग अपॉर्चुनिटीज पे फोकस करेंगे, लेकिन अगर मार्केट कुछ टाइम स्पेंड करके ब्रेकआउट दे रहा है तो आपको यहां से बाइंग अपॉर्चुनिटीज देखने को मिल सकती है। ये समझ में आ गया। अब नीचे वाली लाइन को समझो, जो ये 17,062 की लाइन है, इसे ध्यान से समझो। यहां पे हमें सपोर्ट देखने को मिला 14 को, फिर जब मार्केट ने ब्रेकडाउन दिया रेजिस्टेंस देखने को मिला। 15 पे आ जाओ, 15 को भी आपको रेजिस्टेंस देखने को मिला। 16 को आ जाओ, 16 को भी आपको दो बार रेजिस्टेंस देखने को मिला। 17 को आ जाओ, पहले सपोर्ट देखने को मिला, फिर ब्रेकडाउन देने के बाद आपको यहाँ पे रेजिस्टेंस देखने को मिला, फिर ब्रेकआउट दिया, फिर से सपोर्ट देखने को मिला। यानी कि ये लेवल खास हो जाता है हमारे लिए। अगर हम चाहते हैं कि नेगेटिव मोमेंटम कंटिन्यू रहे या हम सेलिंग अपॉर्चुनिटीज पे फोकस करें, तो हम इस लेवल के ब्रेकडाउन पे ही सेलिंग अपॉर्चुनिटीज पे फोकस करेंगे और हमारा सीधा सीधा टारगेट बनेगा 17,000। पहला तो एक तो राउंड लेवल है, दूसरा यहां पे मार्केट ने पहले भी रेस्पेक्ट किया है, 14 को भी मार्केट सपोर्ट लेके बाउंस कर गया था। आज भी 17 को देखो, मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दिया है, प्राइस भी नीचे सस्टेन करने की कोशिश की है, लेकिन फिर से जो हमारा यहाँ पे पैरेलल पैटर्न बना, जब जब मार्केट साइडवेज जाएगा, जो मैंने आपको चार पैटर्न बताए हुए हैं, चारों पैटर्न में से कोई सा ना कोई सा पैटर्न आपको दिखाई दे जाएगा, हायर प्रोबेबिलिटी होती है। तो वही सिचुएशन हमें यहाँ पे देखने को मिली। बस हमें इंतजार करना था या तो मार्केट ब्रेकआउट दे दे या ब्रेकडाउन दे दे। अगर ब्रेकडाउन देता तो, तो हम सेलिंग अपॉर्चुनिटीज पे फोकस करते, ब्रेकआउट दे दिया मार्केट ने और दूसरा मार्केट इस पे सपोर्ट ले गया, तो यहाँ से हमने बाइंग अपॉर्चुनिटीज पे फोकस किया। अब यहाँ पे पूरे सिनेरियो को समझते हैं। पहला डिस्कशन करेंगे, अगर फ्लैट ओपन होके पॉजिटिव मोमेंटम आया उस सिचुएशन पे हम क्या करेंगे। उस सिचुएशन पे हम अपना पूरा फोकस कर देंगे 17 के डे हाई पे। अब यहाँ पे एक चीज नोटिस करो, जो 17 का डे हाई है और 17 का डे क्लोज है, ये काफी नजदीक है, और साथ ही साथ जो ये 17 का डे हाई है ये हमारे लिए Previous Day High भी है, ये भी आपको यहाँ पे साफ-साफ दिखाई दे रहा है। तो अगर आपको मार्केट डे क्लोजिंग से ऊपर मिलता है और डे हाई का ब्रेकआउट देता है, तो आपके लिए यहाँ पे Previous Day High का ब्रेकआउट मिल रहा है, तो आपके लिए यहाँ पे Previous Day High के ब्रेकआउट वाली स्ट्रेटजी एक्टिवेट हो जाएगी। तो उस सिचुएशन पे आपको यहाँ पे जो सीधा-सीधा टारगेट बनेगा, आपके लिए अगला रेजिस्टेंस बन सकता है 17,200 पे। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है तो फिर आप यहाँ पे देखेंगे 17,300 को मार्केट अप्रोच करने की कोशिश कर सकता है। ऐसा सिनेरियो मार्केट में बन सकता है। ये सिचुएशन समझ में आ गई। अगर फ्लैट ओपन होकर मार्केट दिखाता है नेगेटिव मोमेंटम, अब ध्यान से देखो, मैंने जो ये दोनों लेवल आपको समझाए नीचे की तरफ और ऊपर की तरफ, ये मैंने पहले ही इसलिए समझा दिए ताकि जब मैं डिस्कशन करूं फ्लैट ओपन होके पॉजिटिव मोमेंटम आए तब क्या करना है, फ्लैट ओपन होके नेगेटिव मोमेंटम आए तब क्या करना है, तो इन लेवल को समझाने की जरूरत ना पड़े, तो इसलिए मैंने ये पार्ट वीडियो की शुरुआत में ही आपको समझा दिया। उम्मीद है आपने उसे ध्यान से देखा होगा, क्योंकि हम यहाँ पे वो उस उन चीजों का रिपीटेशन नहीं करेंगे। जैसे हम डिस्कस कर रहे थे, अगर फ्लैट ओपन होके नेगेटिव मोमेंटम आया उस सिचुएशन पे हम देखेंगे 17,062 का मार्केट नीचे ब्रेकडाउन दे, उसके बाद ही हम सेलिंग अपॉर्चुनिटीज देखेंगे और जो पहला हमारा टारगेट रहेगा 17,000 रहेगा और यहाँ पे जाते ही हम अपनी प्रॉफिट बुकिंग करेंगे और फिर यहाँ पे देखेंगे क्या प्राइस एक्शन बन रहा है और उसी के अकॉर्डिंग हम अपना नेक्स्ट मोमेंटम लेंगे। क्योंकि पॉसिबिलिटी क्या होती है, एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन भी बन जाएगा हमारे लिए। अगर यहाँ पे हैमर मिल जाए या पिन बार बुलिश कैंडल मिल जाए तो हम बाइंग अपॉर्चुनिटीज पे फोकस कर सकते हैं, या फिर मार्केट उससे पहले कुछ टाइम स्पेंड करे और उसका ब्रेकडाउन देके नीचे चले तो हम सेलिंग अपॉर्चुनिटीज पे फोकस कर सकते हैं। उस सिचुएशन पे नीचे की तरफ भी हमारे टारगेट है, जैसे कि 17 का डे लो हमारा टारगेट हो जाएगा, इसका ब्रेकडाउन मिल गया तो 16 पे जो ये सपोर्ट जोन बना हुआ है ये आपका टारगेट हो जाएगा, इसका भी ब्रेकडाउन मिल गया जो 16 का डे लो है ये आपका टारगेट हो जाएगा। इस तरह के मोमेंटम को भी हम पकड़ सकते हैं, इस तरह की सिचुएशन भी मार्केट में बन सकती है। अगर गैप अप ओपनिंग देखने को मिली उस सिचुएशन पे हम क्या करेंगे, दोस्तों, कोर्स को काफी पसंद किया जा रहा है, लेकिन आपकी अजीबो गरीब डिमांड्स आ रही है। मतलब कोई कह रहा है कि सर मैं टीवी पे देखना चाहता हूं कोर्स को और मेरा फोन मिरर नहीं हो रहा है, कोई कह रहा है कि लैपटॉप पे चलाना चाह रहा है। देखो, लॉजिक पे फोकस करो, लर्निंग पे फोकस करो, सेटअप सीखो, इन चीजों पे फोकस मत करो कहां आप देखना चाह रहे हो, क्योंकि कोर्स जो डिजाइन किया गया है वो मोबाइल को ध्यान में रखते हुए डिजाइन किया गया है। क्यों वो ऐसा किया गया है? क्योंकि मोबाइल डिवाइस हर किसी के पास होती है। आप चलते हुए ट्रेन में भी देख सकते हो, बस में भी देख सकते हो, या फिर आप कहीं पे किसी का इंतजार कर रहे हो तब भी देख सकते हो। यानी कि ये डिवाइस मोबाइल हमेशा आपके पास रहती है, तो उस चीज को ध्यान में रख के किया गया है। तो ज्यादा बेस्ट है कि आप मोबाइल पे ही देखो, अजीबोगरीब डिमांड मत करो कि सर हम टीवी पे फोन को मिरर करके देखना चाहते हैं, वहां पे नहीं चल रहा है। देखो, इसमें काफी चीजें भी डाली गई है कि जैसे आप अजीबोगरीब एक्टिविटी करोगे ऐप में जाके तो आप ब्लॉक हो जाओगे। हालांकि मैं इधर से आपको अनलॉक कर दूंगा, पर लेकिन इन चीजों को अवॉइड ही करोगे तो ज्यादा बेहतर रहेगा। इन चीजों पे फोकस मत करो, मोबाइल सफिशिएंट है कोर्स देखने के लिए और उसी चीज के अकॉर्डिंग ही आपको देखना है, या मोबाइल पे ही मैं सजेस्ट करूंगा आप कोर्स को देखें। सीखने पे फोकस करो, एक्सक्यूजेज मत बनाओ, बहाने मत बनाओ कि यहां पे नहीं हो रहा वहां पे नहीं हो रहा। सेटअप समझो, थ्योरी समझो और एंजॉय करो कोर्स को। आइए अब हम यहां पे डिस्कशन करते हैं, अगर आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिली उस सिनेरियो पे हम क्या करेंगे? भाई उस सिनेरियो पे हम अपना पूरा फोकस कर देंगे इस वाले जोन पे, 17,200 वाले जोन पे, क्योंकि जो अगला इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हमें यहीं पे नजर आ रहा है और ये मैं आपको वीडियो की शुरुआत में ही बता चुका हूं। तो पहला केस डिस्कस करते हैं। मान लो गैप अप ओपनिंग आपको इसके ऊपर नीचे या इस जोन पे हो रही है, यानी कि इसी जोन के आसपास आपको इसी लेवल के आसपास गैप अप ओपनिंग देखने को मिल रही है और मार्केट में आपको देखने को मिली बुलिश कैंडल, तो क्या हम बाइंग करेंगे? बिल्कुल कर लेंगे, क्योंकि डे हाई से मार्केट इतना ज्यादा दूर नहीं है, इतनी बड़ी गैप अप ओपनिंग नहीं है और मार्केट एक इंपॉर्टेंट लेवल का ब्रेकआउट देके चल रहा है। पहली चीज। दूसरी चीज, मार्केट Previous Day High का ब्रेकआउट दे रहा है, तो अगर यहां पे प्राइस एक्शन बन रहा है तो बाइंग करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अगला टारगेट हो जाएगा 17,200, इसका भी ब्रेकआउट आया तो मैंने 17,300 आपको बताया हुआ है। लेकिन अगर मार्केट ने इसी के आसपास गैप अप ओपनिंग देके आपको दिखा दी बियरिश कैंडल यानी कि रेड कैंडल, तो क्या हम सेलिंग कर लेंगे? बिल्कुल, सेलिंग साइड भी हमें अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी और पहला टारगेट हो जाएगा हमारा 17 का डे हाई यानी कि 17,144। इसका ब्रेकडाउन आया तो डे क्लोजिंग, इसका भी ब्रेकडाउन आया तो 17,062, इसका भी ब्रेकडाउन आया तो 17,000 आपके लिए अगला टारगेट बन जाएगा। हाई प्रोबेबिलिटी रहेगी कि आपको वहां पे सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। सिचुएशन क्लियर हो गई। अगर मान के चलो आपको बड़ी गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है, यानी कि जो ये 17,200 200 है, इससे कहीं दूर गैप अप ओपनिंग देखने को मिले तो हम बाइंग को एकदम अवॉइड कर देंगे। मैंने आपको बताया हुआ है, बड़ी ग्रीन कैंडल, बड़ी रेड कैंडल, बड़ी गैप अप ओपनिंग, बड़ी गैप डाउन ओपनिंग, इन चीजों से हम दूर रहेंगे। और अगर साइडवेज मार्केट भी दिखाई दे रहा है उससे भी हम दूर रहेंगे। ये चीजें मैंने आपको पहले ही समझाई हुई है, मतलब बाइंग को एकदम अवॉइड कर देंगे। लेकिन अगर मान लो बड़ी गैप अप ओपनिंग आपको यहां पे देखने को मिल गई और आपको बियरिश कैंडल दिखाई दी या नेगेटिव मोमेंटम दिखाई दिया, तो क्या हम सेलिंग करेंगे? बिल्कुल कर लेंगे। ऐसी सिचुएशन कब बनी थी? 15 को बनी थी। भाई आपको बड़ी गैप अप ओपनिंग मार्केट ने दे दी और मार्केट ने एक रेजिस्टेंस जोन पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया, जहां पे मार्केट ने 14 को भी रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया था, 13 को भी रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया था। हमें पता था कि मार्केट एक रेजिस्टेंस जोन पे खड़ा हुआ है, साथ ही साथ हमें सेलिंग का भी प्राइस एक्शन दिखाई दे रहा है, तो सीधे सेलिंग कर लो। डे क्लोजिंग तक आपका पहला टारगेट, इसका भी ब्रेकडाउन आ जाए तो डे लो तक आपका दूसरा टारगेट, दोनों ही टारगेट आपके अचीव होते हुए दिखाई दिए। समझ में आया सिनेरियो में क्या समझाना चाह रहा हूं? अब मान के चलो अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिलती है, उस सिनेरियो पे हम क्या करेंगे? उस सिनेरियो पे हम अपना पूरा फोकस कर देंगे 17,062। पहला केस हम डिस्कस करेंगे। मान लो गैप डाउन ओपनिंग इसी लेवल के आसपास थोड़ा बहुत ऊपर या नीचे आपको दिखाई दे रही है, अगर यहां पे आपको बुलिश कैंडल दिखाई दी तो क्या बाइंग कर लेंगे? बाइंग भी कर सकते हो, दोनों साइड अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी। भाई बाइंग के लिए डे क्लोजिंग आपका पहला टारगेट, इसका ब्रेकआउट हो गया तो डे हाई आपका दूसरा टारगेट, इसका ब्रेकआउट हो गया तो 17,200 आपका टारगेट। मान लो मार्केट ने यहां पे बियरिश कैंडल दिखा दी, मार्केट इस जोन का ब्रेकडाउन देते हुए चल गया, तो आपका टारगेट रहेगा 17,000। फिर यहां पे देखेंगे क्या प्राइस एक्शन बन रहा है, उसी के अकॉर्डिंग आप मोमेंटम लेंगे। अब यहां पे एक और केस डिस्कस करते हैं। मान लो आपको ज्यादा बड़ी गैप डाउन ओपनिंग मिली, यानी कि 17,000 के अराउंड ही आपको गैप डाउन ओपनिंग मार्केट में देखने को मिल रही है। इस सिचुएशन पे क्या करेंगे? सेलिंग को एकदम अवॉइड कर देना। रीजन, पहला रीजन 17,000 एक राउंड लेवल है, मार्केट इसके पास ओपन हो रहा है। दूसरा रीजन, ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन भी है, सपोर्ट जोन के पास मार्केट ओपन हो रहा है, ये भी हम देख लेंगे। तीसरा रीजन, एक बड़ी गैप डाउन ओपनिंग मिल रही है, प्लस बियरिश कैंडल आपको अगर देखने को मिल रही है, रेड कैंडल आपको देखने को मिल रही है, तो यानी कि हम अवॉइड कर देंगे कि एक तो बड़ी गैप डाउन ओपनिंग, ऊपर से मार्केट और गिरना शुरू हो गया, हम बेहतर ये रहेंगे या तो मार्केट थोड़ा सा साइडवेज होके ब्रेकडाउन दे दे तब हम सेलिंग कर सकते हैं, या फिर थोड़ा सा रिट्रेसमेंट दिखा दे फिर मोमेंटम दिखा दे तब हम सेलिंग की प्लानिंग कर सकते हैं। उससे पहले हम सेलिंग की प्लानिंग नहीं करेंगे। बल्कि अगर हमें 17,000 के पास हैमर नजर आ जाए, पिन बार बुलिश कैंडल नजर आ जाए, तो हम यहां से बाइंग की प्लानिंग जरूर कर सकते हैं प्राइस एक्शन को देखते हुए। अगर वॉल्यूम नहीं आया, मार्केट साइडवेज जाने की कोशिश करेगा तो हम अवॉइड कर देंगे, ट्रेड नहीं लेंगे।
सिचुएशन समझ में आ गई। अब मैं आपको सीधा लेके चलता हूं पिवट पॉइंट की तरफ। अगर nifty 50 में आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला, उस सिचुएशन पे जो हमें पहला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 17,177 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिला जो दूसरा रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 17,265 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिला जो हमें तीसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, तीसरा रेजिस्टेंस बताने से पहले मैं आपको बता दूं, आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है। ये जस्ट educational पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। जो यहाँ पे हमें तीसरा रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 17,312 पे आपको यहाँ पे तीसरा रेजिस्टेंस देखने के लिए मिल रहा है। अगर nifty 50 में आपको एक नेगेटिव मोमेंटम देखने को मिला, उस सिचुएशन पे जो हमें पहला सपोर्ट नजर आ रहा है 17,046 पे नजर आ रहा है। अगर मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दिया जो हमें दूसरा सपोर्ट नजर आ रहा है 16,965 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकडाउन मिल गया जो हमें तीसरा सपोर्ट देखने के लिए मिल रहा है 16,885 पे आपको यहाँ पे तीसरा सपोर्ट देखने के लिए मिल रहा है। दोस्तों कोर्स का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और जैसे आप उसमें फोन नंबर डालेंगे आपके फोन पे ओटीपी आ जाएगा। ओटीपी डालते ही आप रजिस्टर हो जाएंगे और वहां से जाके आप कोर्स भी परचेज कर सकते हैं, जहां पे हमने इंट्राडे स्ट्रेटेजी समझाई हुई है। ट्रेंडिंग डेज के लिए अलग स्ट्रेटेजीज है, रिवर्सल डेज के लिए अलग स्ट्रेटेजीज है, साइडवेज मार्केट के लिए अलग स्ट्रेटेजीज है, ट्रेडिंग साइकोलॉजी के बारे में समझाया गया है, बड़े मोमेंटम को किस तरीके से पकड़ा जाता है वो समझाया गया है, साथ ही साथ आपको रिस्क मैनेजमेंट के बारे में भी समझाया गया है। ठीक है दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि एनालिसिस कैसे लग रहे हैं आपके लिए, कितने हेल्पफुल है। नए हो चैनल पे सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कीजिएगा जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.